Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए पोशाक बनाएंगे। ये हमने जीरो साइज़ के गोपाल जी के लिए बनाई है। ये देखें आप, बहुत छोटी सी पोशाक है, ये इतनी छोटी सी है। ये मेरे हाथ पे देखिए इतने में ही आ जा रही है। तो इसे हमने अस्तर के फैब्रिक से बनाया है। इसे बनाना बहुत इजी है। हमने पूरा मेज़रमेंट के साथ अच्छे से एक एक चीज़ क्लियर करके आपको बताई है। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसे बनाने में। तो आप वीडियो पूरी देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अब गाइस, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर लीजिए। मैं वहाँ पे गोपाल जी की लेटेस्ट पिक शेयर करती रहती हूँ। और चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमने ये पोशाक कैसे बनाई है गोपाल जी के लिए। ये देखिए, आज हम जीरो साइज़ के कान्हा जी की ड्रेस बना रहे हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे ये अस्तर का फैब्रिक लिया है। ये देखिए, आपको मेरा हाथ दिख रहा होगा पीछे से। और एक हमने लाइट येलो कलर में लिया है और एक हमने डार्क पिंक कलर में लिया है। अब हम इसकी मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो ये ज़ीरो साइज़ के कान्हा जी की है। ये देखिए, मैंने बीच से फोल्ड करके प्रेस लगा दिया था क्योंकि हमें ऐसे ही ज़रूरत है इसकी। मैं एक बार आपको मेज़र करके दिखा देती हूँ कि कितने इंच लंबाई और चौड़ाई का है। ये जो येलो वाला है, ये हमने देखिए लगभग हमारा साढ़े पंद्रह इंच है लंबाई और इसकी चौड़ाई हमने रखी है, ये देखिए, ये है हमारी साढ़े तीन इंच, साढ़े तीन इंच चौड़ाई और पंद्रह इंच, साढ़े पंद्रह इंच लंबाई का है। ये देखिए पंद्रह दशमलव दो पाँच इंच है। और पिंक वाले की लंबाई तो सेम ही है। ये देखिए लंबाई हमने सेम रखनी है, बट ये जो चौड़ाई है इसकी कम है। इसकी चौड़ाई हमने रखी है दो दशमलव दो पाँच इंच। ये देखिए यहाँ से आपको अच्छे से दिखेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे आप फोल्ड करके और एक बार प्रेस लगा लें, क्योंकि ऐसे ही हम इसे सिलेंगे। और इसे भी आप फोल्ड करके एक बार प्रेस लगा लें। अब हमें क्या करना है, यहाँ से और यहाँ से एक एक सिलाई लगानी है, इसके ऊपर भी लगानी है। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, सिलाई लगाने के बाद एक को हमने पलट के सीधा कर लिया है। अब ये हमारा दूसरा वाला पीस है, इसे भी हम यहाँ से ऐसे करके पलट के सीधा कर लेंगे। दोनों को हमने पलट लिया है। अब यहाँ पे हमारी फिनिशिंग है। अब एक साइड बस इसकी ये खुली हुई है, तो जो साइड खुली हुई है उधर से हम ऐसे करके प्लेट डालेंगे। बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है। ये देखिए, ऐसे करके हमने प्लेट डालनी है और सेम इसके ऊपर भी हम वैसे ही प्लेट डालेंगे। चलिए दोनों के ऊपर प्लेट डाल के सिल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने दोनों के ऊपर प्लेट डाल के सिल दिया है और सिलने के बाद यहाँ पे कमर हमने इसकी, ये देखिए, लगभग डेढ़ इंच में कर ली है।
और सेम हमने इसकी भी की है, ये देखिए। अब क्या करेंगे, दोनों को ऐसे इकट्ठा रखेंगे और यहाँ से एक सिलाई लगा के ज्वाइंट कर लेंगे। चलिए ज्वाइंट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे सिल दिया, ये कितना सुंदर लग रहा है, एकदम क्यूट सा छोटा सा। अब हमने यहाँ पे लिया है नेफे के लिए फैब्रिक। इसकी चौड़ाई हमने लगभग डेढ़ इंच रखी है और लंबाई काफ़ी ज़्यादा रखी है, फिर बाद में हम कट करेंगे इसमें से। ये देखिए यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है, फिर एक बार फोल्ड कर दिया ऐसे करके। यहाँ पे एक बार नाखून लगा ले जिससे ये यहीं पे सेट हो जाए। और हम क्या करेंगे, ऐसे पीछे से रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलेंगे। चलिए सिल लेते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया और इस पर भी थोड़ी दूर सिलाई लगाई है। हम यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा रख के और कट कर लेंगे। ये देखिए इधर से तो हमने फोल्ड कर दिया था, बट इधर से हमने नहीं फोल्ड किया है। तो अब क्या करेंगे, यहाँ से इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ पे ऐसे पलट के और सिलाई लगाएंगे। बट सिलाई लगाने के पहले हमने यहाँ पे ये डोरी ली है, इसके बीच में रखेंगे और फिर यहाँ पे पलट के एक सिलाई लगा देंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे बना लिया है और सेम तरीके से हमने एक पीस और तैयार किया है। हमें दो पीस चाहिए, तो ये हमने दो पीस रेडी कर लिया है। अब हमने यहाँ पे चोली के लिए फैब्रिक ले लिया है। ये देखिए इसकी लंबाई हमने, मैं आपको मेज़र करके दिखा देती हूँ, ये हमने छः इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने, ये देखिए एक इंच से थोड़ा सा अधिक है, एक दशमलव दो पाँच इंच है। हमने इसे भी ऐसे बीच से फोल्ड करके प्रेस कर दिया है और सेम मेज़रमेंट में हमने पिंक कलर वाला फैब्रिक भी ले लिया है। ये देखिए इसे भी बीच से फोल्ड करके प्रेस कर दिया है। अब ये जो खुला वाला हिस्सा है इसका और ये जो इसका भी खुला वाला हिस्सा है, दोनों को ऐसे इकट्ठा रखेंगे और यहाँ से एक सिलाई लगा लेंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है। अब क्या करेंगे, यहाँ से ये जो एक्स्ट्रा है इसे कट करके हटा देंगे। ये हमने कट कर दिया और इसे खोलेंगे। ये देखिए खोलने के बाद ये जो येलो वाला हमारा है, येलो वाले के ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी। अब क्या करेंगे, इसे ऐसे डबल करेंगे और डबल करने के बाद यहाँ बीच से कट कर देंगे और कट करने के बाद ऐसे ही हमें पकड़ के यहाँ पे थोड़ी दूर सिलाई लगा लेनी है। लगभग आधा इंच सिलाई लगाएंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने थोड़ी दूर सिलाई लगा ली है। ये हिस्सा हम आगे की साइड रखेंगे, पेट की साइड, और देखिए क्या करना है, इसे यहाँ पे ऐसे रख के सिल देना है और इसकी दूसरी साइड हम अपने इस वाले स्ट्रिप को रख के सिल देंगे ऐसे करके। यहाँ से सिलाई लगानी है। चलिए सिल लेते हैं, फिर दिखाएंगे कि इसे आप कैसे पहना सकते हैं गोपाल जी को।
ये देखिए हमने यहाँ पे ड्रेस बना के रेडी कर लिया है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि आप इसे गोपाल जी को कैसे पहनाएंगे। वैसे इस तरह की पोशाक मैंने अपने गोपाल जी के लिए बनाई थी। मेरे गोपाल जी सात नंबर के हैं और उन्हें पहना के दिखा भी दी थी वीडियो में। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत क्लियर समझ में आएगा कि आप इस तरह की पोशाक अपने गोपाल जी को किस तरह से पहना सकते हैं। वैसे मैं एक हल्का सा हिंट दे देती हूँ कि आप कैसे इसे पहना सकते हैं। अब आप देखिए आपको कैसे पहनानी है। ये इसका जो हमने थोड़ी दूर सिला था ये वाला हिस्सा आगे रहेगा, यहाँ से ये गोपाल जी के गले में डालेंगे हम और फिर ये जो पीछे वाला हिस्सा है यहाँ से ऐसे ले आके आगे बांधेंगे हम उनके कमर पे, आगे ये पेट पे बंधेगा। तो ऐसे करके आप इसे बांध लें, इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। तो ये मान लीजिए मैंने आगे की साइड इसे बांध लिया और फिर हम क्या करेंगे, इसका ये वाला जो हिस्सा है अब यहाँ से ले आके और उनकी पीठ पे बांध देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से ये ऐसे आ जाएगी ड्रेस। और एक तरीका मैं आपको और बताती हूँ, अगर आप वैसे बांधना चाहें तो वैसे भी बांध सकते हैं। ये देखिए मैंने खोल दिया। हमें कैसे बांधना है, पहले यहाँ पे ये दोनों साइड की डोरी को पकड़ के और नॉट लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ हमने नॉट लगा ली टाइट करके। अब इसके बाद इधर वाले फैब्रिक को आप ऐसे अच्छे से खींच के फिर इधर भी नॉट लगा लें। ये उनके कमर में बहुत अच्छे से फिट आएगी, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए ये हो गया, ये कुछ इस तरह से आ जाएगी गोपाल जी को। और आप ये डोरी जो है अंदर कर लें ड्रेस के, ऐसे करके अंदर कर दें और इस साइड की भी डोरी को ऐसे करके अंदर कर दें। अब देखिए हमारी डोरी नहीं दिख रही है और ड्रेस हमारी कुछ इस तरह से आ जाएगी। ये देखिए। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया हो। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो फ्रेंड अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।